राधे राधे, Natkhat Laddu Gopal में आप सबका स्वागत है। आज है पांचवा नवरात्रा। आप सभी को नवरात्रों की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। पांचवें नवरात्रे के दिन माता स्कंद माता की पूजा की जाती है और उन्हें सफ़ेद कलर काफ़ी पसंद है। इसी वजह से हमने अपने माधव को, अपने लड्डू गोपाल जी को सफ़ेद कलर के वस्त्र पहनाए हैं और उनका श्रृंगार भी सफ़ेद सफ़ेद रंग की चीज़ों से किया गया। देखिए कितने प्यारे लग रहे हैं। माता रानी आप सभी पर कृपा बरसाए रखे। तो आज की वीडियो में हम बताएँगे आपको, मैं अभी भागवत गीता पढ़ रही थी तो मैंने अभी भागवत गीता के जो श्लोक चौदह है, तो अभी हमने भागवत गीता का श्लोक चौदह पढ़ा है। तो इस श्लोक में बताया गया है कि जो अर्जुन का जो पांडवों की सेना पांच पांडवों में जो अर्जुन थे, अर्जुन के पास जो रथ था वो रथ कितना बलवान था, यानी कि उस रथ की महिमा बतलाई गई है जो पहले अध्याय भागवत गीता के पहले अध्याय के श्लोक चौदह में। तो ये मुझे काफ़ी अच्छा लगा, मैंने पढ़ा था तो मैंने सोचा कि मैं क्यों ना ये सारी चीज़ें आप लोगों के साथ में शेयर करूँ। वैसे तो मैं रोज़ाना दस बजे लाइव आती हूँ, भागवत गीता का पाठ मैं लाइव करती हूँ। तो ये मुझे कुछ अलग लगा इसमें से, तो मैंने सोचा कि इसकी एक अलग से छोटी सी वीडियो मैं आप लोगों के साथ में शेयर करूँ। तो चलिए मैं बताती हूँ कि इसमें अलग क्या है। तो ये देखिए, जो मैं अभी बता रही हूँ, ये आपको मैं बता रही हूँ भागवत गीता के पहले अध्याय के श्लोक चौदह के बारे में। ये मैंने अभी पढ़ा। तो ये श्लोक कुछ इस तरीके से, मैं ये संस्कृत में है श्लोक। वैसे मेरी संस्कृत इतनी अच्छी नहीं है, लेकिन मैं थोड़ा बहुत पढ़ लेती हूँ। अगर कुछ गलती हो जाए तो मुझे माफ़ कर दीजिएगा, बट इसका मैं हिंदी में अनुवाद आपको काफ़ी अच्छे से समझा दूँगी। तो ये देखिए श्लोक कुछ इस तरीके से, ततः श्वेतः हयो युक्ते महति स्यंदने स्थितो माधवे पांडवे च दिव्यो शंखो प्रधुमत। तो इसका जो हिंदी में अर्थ है वो ये है कि इसके अतंतर सफ़ेद घोड़ों से युक्त उत्तम रथ में बैठे हुए श्री कृष्ण महाराज और अर्जुन ने भी अलौकिक शंख बजाए थे। यानी कि इससे जो पहले का श्लोक था उसमें बताया गया था कि जो कौरवों की सेना में भीष्म पितामह ने शंख बजाए थे वो किस तरीके से बजाए थे। तो इस इस श्लोक में अर्जुन के शंख की और श्री कृष्ण भगवान के शंख के बारे में बताया गया और उसके साथ ही बताया गया है अर्जुन को जो रथ मिला था उस रथ में क्या क्या खासियतें थी। तो चलो हम बता जो धृतराष्ट्र है उसमें प्रश्न करते हैं कि इस श्लोक का भाव क्या है, यानी कि जो श्लोक चौदह है इसका भाव क्या है। तो श्लोक चौदह का भाव बताते हुए जो संजय है वो कहते हैं कि अर्जुन का रथ बहुत ही विशाल और उत्तम था। वह सोने से मढ़ा हुआ बड़ा ही तेजोमय, अत्यंत प्रकाश युक्त, खूब मज़बूत, बहुत बड़ा और परम सुंदर था। उस पर अनेकों पताकाएँ फहरा रही थी। पताकाओं में घुंघरू लगे थे। बड़े ही दृढ़ और विशाल पहिए थे। ऊँची ध्वजा बिजली सी चमक रही थी। उसमें चंद्रा और उसमें चंद्रमा और तारों के चिन्ह थे और उस पर हनुमान जी विराजमान थे। ध्वजा के संबंध में संजय ने दुर्योधन को बतलाया था कि वह तिरछे और ऊपर सब और एक योजन तक फहराई जाती है। जैसे आकाश में इंद्रधनुष अनेकों प्रकाश युक्त विचित्र रंगों का दिखता है, वैसे ही इस ध्वजा में अलग अलग रंग दिखाई पड़ते हैं। इतनी विशाल और फैली हुई होने पर भी न तो उसमें बोझ है और न ही वह कहीं रुकती है, अटकती ही नहीं है। वृक्षों के झुंड में वह निर्बाध चली जाती है, वृक्ष उसे छू नहीं पाते हैं। चार बड़े सुंदर, सुसज्जित, सुशिक्षित, बलवान और तेज़ी से चलने वाले सफ़ेद दिव्य घोड़े उस रथ में जुते हुए, यानी कि जो अर्जुन का युद्ध जो रथ है, उसमें जो चार घोड़े हैं, वो काफ़ी सुंदर है, सुसज्जित है, बलवान है और तेज़ी से चलने वाले हैं। वो एक तरीके से दिव्य घोड़े हैं। ये चित्ररथ गंधर्व के दिए हुए सौ घोड़ों में से एक है, यानी कि एक चित्ररथ नाम के गंधर्व थे जिन्होंने उसी तरीके के सौ घोड़े जो थे वो अर्जुन को दिए थे और उन सौ सौ, उन सौ घोड़ों में से ही ये चार घोड़े अर्जुन के रथ में लगे हुए हैं। इनकी खासियत ये थी कि इनमें से कितने भी क्यों न मारे जाए, ये संख्या में सौ के सौ ही बने रहते थे। यानी कि जो अर्जुन के घोड़े थे वो संख्या में सौ थे, लेकिन जो अर्जुन के युद्ध में रथ में लगे हुए थे वो अगर मर भी जाते हैं, उन घोड़ों की खासियत ये थी कि युद्ध में वो उन सौ में से घोड़े कितने भी घोड़े मर जाए, बट उनकी जो संख्या थी वो हमेशा सौ के सौ ही रहती थी, मतलब वो एक तरीके से कभी मरते नहीं थे। हाँ, इसके बाद ये पृथ्वी, स्वर्ग आदि सब स्थानों में जा सकते थे, यानी कि जो अर्जुन के जो रथ में घोड़े थे वो पृथ्वी और स्वर्ग आदि में जा सकते थे। यही बात रथ के लिए भी थी और यही सारी खासियतें जो अर्जुन का रथ था उसमें भी थी। खांडवन खांडव वन दाह के समय अग्निदेव ने प्रसन्न होकर यह रथ अर्जुन को दिया था। यानी कि जो दिव्य रथ, जो सारी चीज़ें अभी हमने अर्जुन के रथ के बारे में पढ़ी है, ये सारी चीज़ें जो अर्जुन के रथ में है, ये अर्जुन ये रथ खांडव वन का जो आग का खांडवन के दाह के समय जब खांडवन में जब आग लगी थी, उस समय अग्निदेव ने प्रसन्न होकर यह रथ अर्जुन को दिया था। ऐसे महान रथ पर विराजित होकर भगवान श्री कृष्ण और वीर अर्जुन ने जब भीष्म पितामह सहित कौरव सेना के द्वारा बजाए हुए शंखों और अन्यान्य रणवादों की ध्वनि सुनी, तब इन्होंने भी युद्ध आरंभ की घोषणा करने के लिए अपने अपने शंख बजाए थे। भगवान श्री कृष्ण और अर्जुन के ये शंख साधारण नहीं थे, अत्यंत विलक्षण, तेजोमयी और अलौकिक थे। इसी से इनको दिव्य बतलाया गया है। तो ये देखिए, ये सारी जो खास बातें थी ये अर्जुन के रथ के बारे में बताई गई है। अर्जुन का जो रथ था वो सोने से मढ़ा हुआ था, यानी कि सोने का बना हुआ, तो बहुत ही तेज युक्त था, प्रकाश युक्त था, बहुत मजबूत था, बहुत बड़ा और परम सुंदर था। उस पर काफ़ी प्रकार की जो पताकाएँ थी, यानी कि जो ध्वजा थी वो लगी हुई थी। पता सारी ध्वजाओं में घुंघरू लगे हुए थे। जब वो रथ चलता था तो उनमें घुंघरू की आवाज़ें आती थी। उनके रथ में चंद्रमा लगे हुए थे, तारे लगे हुए थे और उन पर उसके रथ पर जो अर्जुन के रथ पे थी वो श्री हनुमान जी की भी विराजमान थे, उनकी पताका लगी हुई थी। और अर्जुन के जो रथ पे ऊपर की साइड थे श्री हनुमान जी भी विराजमान थे। और दुर्यो जो अर्जुन के रथ में जो पताकाएँ लगी हुई थी उनके बारे में ये बताया जाता है कि ये किसी भी तरीके से घूमी जा सकती है, तिरछी भी हो जाए, कैसी भी हो जाए, काफ़ी ऊंचाई तक इसे फहरा सकते हैं। इंद्रधनुष में जिस तरीके से रंग होते हैं वो सारे रंग इन ध्वजाओं में दिखाई पड़ते हैं। ये काफ़ी विशाल है, काफ़ी ऊंची है, काफ़ी फैली हुई है, लेकिन फिर भी इनमें कोई वजन नहीं है, बोझ नहीं है और ये कहीं तक भी जा सकती है। ये कभी वृक्षों में अटकती नहीं है। अगर अर्जुन का रथ वृक्षों से होते, वनों से होते हुआ जा रहा है तब भी यह वृक्षों में, वृक्षों के झुंडों में नहीं अटकती है, तब भी उनके वृक्षों से भी यह निकल कर आसानी से निकल जाती है। वृक्ष इन पताकाओं को छू भी नहीं पाते। तो ये सारी चीज़ें मुझे काफ़ी अच्छी लगी, तो मैंने सोचा कि मैं आप लोगों के साथ में भी ये शेयर करूँ। आप लोगों को ये सारी बातें अर्जुन के रथ के बारे में कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और मैं रोज़ाना मॉर्निंग में दस बजे लाइव स्ट्रीम लाइव आती हूँ। मैं लाइव भगवत गीता का पाठ करती हूँ। अगर आपको भगवत गीता पढ़ने का मन है आपका और आप पढ़ नहीं पाते तो आप मेरे लाइव स्ट्रीमिंग में आके मॉर्निंग में दस बजे मेरी जो भगवत गीता का लाइव पाठ है वो सुन सकते हो। तो मेरी ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बता दीजिएगा। मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में और मॉर्निंग में दस बजे भगवत गीता के लाइव पाठ के साथ में। राधे राधे।